ये हैं शिवराज सरकार में मंत्री ब्रिजेंद्र सिंग। या यूँ कहें कि ये टोटका कर रही हैं। ये तस्वीरें अशोक नगर की हैं, जो अब जमकर वाइरल हो रही हैं। दरसल मंत्री ब्रिजेंद्र सिंग यादव अपने गाउं सूरन में हनुमान जी के मंदिर के पास लगने वाले बोर उत्खनन के लिए जमीन में पानी ढूंड रहे थे। इस बीच उन्होंने हाथ में नारियल लिया और बाद में लकडी लेकर उसे घुमाने लगे। आपको बता दें कि ग्रामिगन शेत्रों में लोग बोर उत्खनन से पहले अकसर इसी टोटके से जमीन में पानी ढूंडते हैं। और जब नारियल वाइब्रेट करने लगता है तो इससे यह पता लग जाता है कि जमीन में कहां पानी है और कहां नहीं है। अनुमान है कि कब तक ही पानी पूरती है। देखो आप सब भी जानते हैं कि यह वात सही है कि जब से हमारे देश में हमारे प्रदेश में हम दो दो तीन तीन खेती करने लगे हैं। पहले हमारे बुजुर्ग खेती करते थे, ताला बनाते थे, एक फसल करते थे, चार महीने ताला भरे रहते थे, जलिस्तर बढ़ता रहे, आपने देखा हूँ छोटे छोटे नदियों में नालों में पानी रहता था, लेकिन अब जब दो तीन तीर खेती किसान जब से करने ल एड़बंपों से पाने पीते हैं, अब एड़बंपों के बाद जल इस तरह इतना नीचे जल आगा को उसमें हमको समर्शिवर मोटा डालना पड़ती है, तो इसको सब को देखते हुए हमारे मानिय प्रधान मतिय नर्यद मोधी जी ने, 15 आगस्त, 2019 को लाल के लिए से ये गुष्टा की थी, कि हम पूरे देश के हर एक गाउ में, हर एक घर में, 2024 तक सुद्ध पेजलो भलब्द कराएंगे, नल्यल योजिना के माध्यम से, तो आज पूरे देश में आप देख लू, हर प्रधेश में ये काम चल रहा है, मध्य प्रधेश में भीषण गर्मी के दौर में, जहां तेज गर्मी और तपन के कारण, हैंड पंप एवं जल स्त्रोथ सूख रही हैं, और पानी की कमी आने लगी है, ऐसे में ग्रामिन शेत्रों सहित, शेहरिक शेत्रों में, पानी के लिए परेशान होते लोग आसानी से देखे जा सकते हैं, इसे लिए अब मंतरी ब्रिजेंद्र सिंग ये टोटका कर रही है, खेर ये टोटका कितना सही साबित होता है, ये तो बात की बात है, लेकिन मंतरी जी के टोटके का ये वीडियो अब सोशल मीडिया पर जम कर वारल हो रहा है, पंजाब केसरी के लिए अशोक नकर से गचेंद्र लोधी की रिपोर्ट शेयर करें धन्यवाद